हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में बिल्कुल इजी और टेस्टी सी रेसिपी, जिसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही मज़े की लगती है और बहुत ही सिंपल है इसको बनाना। चलिए बिना देर के रेसिपी शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले आपको एक नॉन स्टिक पैन लेनी है, जिसमें वन टेबल स्पून ऑयल गरम कर लेना है। जैसे ही तेल गरम हो जाए, इसमें आप दो तीन पीस लहसुन बारीक काट कर डालिए और इसको थोड़ा फ्राई कर लीजिए। लहसुन जैसे ही भुन जाए ना, इसमें आप एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज डालिए और प्याज को एक दो मिनट तक सौटे कर लीजिए। बस हल्का सा प्याज हमें फ्राई कर लेना है। जैसे ही प्याज सौटे हो गई, इसमें आप डालिए कैप्सिकम, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काटा है। ये हाफ़ कैप्सिकम है और इसे भी मैं फ्राई कर ले रही हूँ। जैसे ही एक दो मिनट तक मैंने इन सारी चीज़ों को भून लिया है, इसमें अब मैं डाल रही हूँ बॉयल एंड श्रेडेड चिकन। तो चिकन को मैंने थोड़ा सा गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा जिंजर पेस्ट, थोड़ा सा नमक डालकर बॉयल कर लिया है और फिर श्रेड कर लिया है। इसको मैंने मिक्सर जार में श्रेड किया है, जिससे ये इजीली बारीक हो गई है। बहुत ज़्यादा मोटे टुकड़े मैंने नहीं रखे हैं इसके और इसको मैं इसमें मिला दे रही हूँ। एक दो मिनट तक इसको अच्छे से भून लेंगे। एक दो मिनट तक प्याज के साथ में इस चिकन को हमें भून लेना है और जैसे ये भुन जाए, इसमें हमें काले मिर्चों का पाउडर हाफ़ टी स्पून, भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून, नमक यहाँ पे हाफ़ टी स्पून, क्योंकि चिकन बॉईल करते टाइम मैंने इसमें नमक डाली थी, और प्लस लाल कुटी हुई मिर्चें या चिली फ्लेक्स मैं इसमें हाफ़ टी स्पून ऐड कर रही हूँ। और बस इसे बिल्कुल अच्छे से मिला दूँगी। फ्लेम मैंने मीडियम रखी हुई थी और मीडियम फ्लेम पे हमें बस इसको हल्का सा टॉस कर लेना है। मसाले डालकर बिल्कुल अच्छे से मिला दिया है हमने और अब इसमें हमें थोड़ा सा बाइंड लाना होगा, जिसके लिए हम सॉसेज ऐड करेंगे। तो सबसे पहले दो टेबलस्पून मायोनीज़ डाल रही हूँ मैं, वन टेबल स्पून में शेजवान सॉस डालूँगी मैं और दो टेबल स्पून मैं इसमें टमाटो केचप ऐड करूँगी। इससे डालकर बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा, प्लस ये स्टफिंग और भी मज़ेदार बन जाएगी। तो यहाँ पे इन सारे सॉसेस को डालकर आपको इसको अच्छा सा स्टर दे देना है और बस आपकी ये बिल्कुल टेस्टी सी स्टफिंग रेडी हो गई है। अब आपको लेना है ब्रेड। ब्रेड हमें लेना है और इसके एजेस निकाल देने हैं, इसके कॉर्नर्स कट कर देने हैं। अगर आपको नहीं कट करना तो आप साथ में भी इसको बना सकते हैं। इन ब्रेड्स के कॉर्नर्स निकालने के बाद में इससे मैं ब्रेड क्रम्स बना लूँगी और अब पानी में इसे डिप करूँगी और स्टफिंग बीच में रखूँगी। इसका बॉल बना लेना है और बीच में आपको स्टफ़ कर देना है इसे और इस तरह से हाथों पे गोल घुमाते हुए आपको इसको रोल कर देना है और चिकन ब्रेड रोल्स इस तरह से बना लेने हैं। सारे आपको ऐसे ही एक एक करके बना लेने हैं। और अब नेक्स्ट स्टेप में आपको मैदे से एक स्लरी बनानी है और गाढ़ी स्लरी बनाने के बाद में ब्रेड क्रम्स जो बनाया था, पहले आप एक एक चिकन रोल्स को उसमें डालिए और उसके बाद में ब्रेड क्रम्स के साथ में कोट कर दीजिए। और अब इस तरह से सारे मैंने एक एक करके बना लिए हैं और अब मैं इसको फ्राई करूँगी। तो इस तरह से फ्राई करने के लिए आपको तेल गरम कर लेना होगा और जब तेल गरम हो जाए तो इसमें एक एक कर कर चिकन ब्रेड रोल्स डालने हैं और इनको फ्राई कर लेना है।
पहले के तीन चार मिनट आप इसको तेज़ आंच पे फ्राई होने दीजिए, बिल्कुल भी स्टर मत कीजिएगा। और जैसे ही ये हल्का हल्का कलर बदलने लगेगा, फिर आप इसकी साइड को चेंज कीजिएगा। और दोनों तरफ से फिर इसकी साइड को चेंज कर कर हमें ऐसे ही गोल्डन फ्राई कर लेना है सभी तरफ। तो इस तरह से फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगे और बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो ये Chicken Bread Rolls को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा as a starter, as a evening snack, या फिर अभी रमज़ानों में इफ्तार के टाइम पे आप इसको बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दो तीन मिनट तक मैंने सभी तरफ से इसको फ्राई कर लिया है और बहुत ही प्यारा क्रिस्पी दिख रहा है ये, और कलर सब तरफ अच्छा सा आ चुका है। तो बस स्ट्रेनर पे निकाल लेती हूँ और अब मैं इसको गर्मा गर्म डिश आउट करूँगी केचप के साथ में। तो अगर आपको मेरी रेसिपी ये Chicken Bread Rolls की अच्छी लगी तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। बहुत ही सिंपल है, इजी है और बहुत ही टेस्टी लगती है। आई होप रेसिपी अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स, तो इसे आप ट्राई कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम, तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.